दुनिया के इतिहास में इतना जूट कभी नहीं बोला गया होगा सरकार की तरफ से और इतनी क्रूरता कभी हिंदुस्तान की हुकूमत में किसी भी हुकूमत में इतनी क्रूरता कभी नहीं बरती होगी सारा पैसा आपने स्टेडियम बुक करके अपने लोगों को जमा करके उनको कम्यूनल बनाके लोगों को ले आगे अपना हाहाकारी हाहाकारी किया आपने सारा पैसा फूंका आपने इमेज बनाने के लिए ताकि गाओं को लगे कि दुनिया में इनका नाम हो गया है और आप जब दुनिया में सवाल उठ रहे हैं तो हिंदी के अख़बार में छपने नहीं दे रहे हैं तो लोगों को अंधेरे में रखकर आप अपने घर में उजाला करना चाहते हैं तो मुबारक हो आप तो आप दरा दीजिए, सिक्यूरिटी वापस ले लिजिए, जो करना कीजिए आप जो कर सकते हैं वो आप कीजिए तड़पा के मारना है, तड़पा के मार दीजिए टांग के मारना है, टांग के मार दीजिए जो आप कर सकते हैं वो आप कीजिए लेकिन इसके बाद भी आप दुनिया के किसी मेज पर सर उठा कर बात नहीं कर सकते कि हमारे यहां इस तरह का मीडिया है करना भी पड़ेगा तो हमी लोगों का नाम लेना पड़ेगा आप जाएंगे कहां पर आपके आप एक पत्रकार के मरने पर अगर आपने शोक नहीं व्यक्त किया इसका मतलब है कि आप आप में दम नहीं हो वो उदारता नहीं है इतना वक्त लग गए आप और आप इंसानियत मानवता की बात करते हैं भाशन तो कोई भी लिख देगा लगनव में इनके पार्टी के लोग आरेसेस के लोग लिखकर मर गए कि वो गड़गडाते रहे एंबुलेंस नहीं मिला अस्पताल नहीं मिला लेकिन फिर भी जाकर उसी पार्टी का सबसे बड़ा नेता कहता है अभुत पूर्व काम किया लिए यह इन्ती नहीं नयतिकता है जब इनको इतिहास ने मौका दिया इतना बड़ा इतना बड़ा मौका दिया तो यह नहीं कि जा रही है इसलिए यह देश जो है यह नायक और नेत्रित्व बहिन देश है और ये अच्छा है कि अब कोई नायक ना हो, कोई नेत्रित्व ना लोग खुद से सक्षम होना सीखें, नागरिक होना सीखें